हालो दोस्तों टाक्स पर वेल्ट में आपका स्वागत है और पूरे दिन के फाइनल से न्यूस के साथ हम आ गए और आज बात करते हैं मार्केट और मार्केट से डिल्टेट कुछ सेयर्स की तो सबसे पहले आज का मार्केट इंडिया में ग्रीन रहा और निफ्टी सेंसेक्स सब उचा रहा और रिलायंस में काफी अधिक उचाल कल से आज में देखा गया जब से जीओ में फीसबूक ने चल्ब के उचा रहे के बंद हुआ और साथ के साथ कह सकते हैं कि अभी कुछ दिनों से कल भी मार्केट अच्छा रहा आज भी मार्केट अच्छा रहा और उमीद करते हैं कि मार्केट इसी तरह से रहे ताकि कुछ मार्केट रिकावर हो जाए लेकिन यह कहना मुस्किल है कि ये कब तक ऐसे रहेगा खेर इस बीच में ये भी एक रिसर्च रिपोर्ट आ रहे है कि जून जुलाई के लास तक जो डॉलर प्राइस है एक डॉलर इसकल टू एटी रूपीज हो सकता है ये भी एक तरह का कयास लगाया जा रहा है इसमें बहुत अलग अलग तरह की पेंडीचर को कम करने की कोसिस कर रहे है उस बीच में ये आप कह सकते कि एक कदम है जुलाई तक के लिए से रोख दिया गया है इधर वेस्ट मेंगाल गॉर्मेंट ने कहा है कि अगर कोई भी जो डॉक्टर या कोई भी लोग है जो कि कोवेट होस्पिटल में काम करते है फ जो प्रोसेसिंग थी उसको कम कर दिया क्योंकि मार्केट में भी वाइल कुरूड वाइल और उस सब चरकी जो चीज़ों थी उसकी रिक्वार्मेंट नहीं है तो उसको देखते हो रिलाइंस अपने प्रोडक्शन को कम ही कर दी है इधर दिल्ली की हवा जो हमारी हवा काफी साफ होगी है और कहा जा रहा है कि अभी तक का बेस्ट उस तरह से गिरावट है पॉलूशन में तो यह काफी अच्छी बात है इधर वोड़ा फोन ने जो उसकी पैरेंट कंपनियों ने 200 मिलियन डॉलर का ग्राइक तरह से कह सकते हैं मदद दी है इंडिन कंपनी ताकि उनक कि हालत क्या होगी कैसे होगी उसको लेकर लगता है कि उन्होंने इस तरह का कुछ ग्रांड दिया है यह भारत सरकार ने कहा है कि उन्होंने और डी रियर लाइन को कह रहा है कि वो टिकट सेल ना करे लेकिन हमारे यहां तो यह लाइन मानने को तयार नहीं वो अपने टिकट चाइनीज गवर्मेंट तो नहीं कहूंगा चाइनीज इन्वेस्टर है उनको यह माना जा रहा थे कि ग्लोबली होस्टाइल टेक ओवर कर रहा है तो उस तरह के चीजों से अब बचावत होगी जो FDI के नौस में चेंज किये गए हैं इसके अलामा अगर बात करें तो भारा सर देखा जा रहा था कि जहां तहां जो हेल्थ वर्कर है उन पर अलग अलग तरह के अटाक हो रहा है तो उसको देखते हैं गवर्मेंट ने के स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है इधर सी भी नहीं कहा है कि वह 90 डेस का टर्म लून देगा NBFC को MFI को ताकि उनकी लिविटी की जो प्रॉब्लम है वो उससे बाहर आ सके और जो प्रॉब्लम चल रहे लिकुरिटी से उससे वह फाइट कर सके तो खेर आज के लिए इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो सेर करना सब्सक्राइब करना ना भूले साथ के साथ हम सारे प्लेटफॉर्म पर ख झाल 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 झाल